हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Jagat Classes में। दोस्तों आज हम लोग चैप्टर थ्री के कीपिंग क्वाइट के बचे हुए लास्ट के थ्री स्टेंजास देखेंगे। इसके फोर्थ स्टेंजास का एक्सप्लेनेशन हम वीडियो पार्ट वन में दे चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। तो आज हम बात करेंगे फाइव, सिक्स एंड सेवन लास्ट के बचे हुए तीन स्टेंजास। देखिए फिफ्थ स्टेंजास क्या कह रहा है कि what I want should not be confused with total inactivity. Life is what it is about. I want no struck with death. देखिए शुरुआती के जो स्टेंजास थे उसमें जो पोएट पैब्लो नेरूडा हैं, इन्होंने कहा था कि आप लोगों को शांत रहना है, चुप रहना है, कुछ नहीं करना है बिल्कुल। और इसमें कह रही हैं कि मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि मैं ये कंफ्यूज आपको नहीं करना चाहती। वो अपना एक स्पष्टीकरण दे रही हैं इस बात के लिए कि वो मौन रहने के पक्ष में नहीं है। कि आप, उन्होंने पहले तो कहा था कि मौन रहिए, शांत रहिए, चुप रहिए, जब तक कि मैं बारह गिनती हूँ तब तक कि आपको कुछ करना नहीं है। उन्होंने कहा था कि घड़ी में बारह घंटे होते हैं और साल में बारह महीने होते हैं, तो आपको कुछ समय के लिए शांत रहना है। लेकिन वो कहते हैं कि मेरा कहने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है। वो अपनी कन्फ्यूज़न, यानी कि जो लोगों के अंदर कन्फ्यूज़न बनी हुई है, वो कह रही हैं कि मैं उसके पक्ष में नहीं हूँ कि आप बिल्कुल मौन रहें, किंतु ऐसा नहीं समझना चाहिए कि संपूर्ण निष्क्रियता ही रखनी चाहिए। उनकी सलाह का जो है किसी मृत्यु से कोई लेना देना नहीं है। Life is what it about, it is about और I want no struck with death. इसका मतलब होता है, लास्ट की जो लाइन देख रहे हैं, नो स्ट्रक विद डेथ, इसका मतलब होता है मृत्यु से कोई संबंध ना होना। भाई अगर मनुष्य निष्क्रिय हो जाएगा, कुछ करेगा ही नहीं, ना कोई कार्य करेगा, ना कुछ करेगा, तो वो निष्क्रिय माना जाएगा, यानी कि एक मरे हुए डेड बॉडी की तरह। तो उनका कहना है कि मैं ये नहीं कह रही कि आप कुछ करें ही ना, निष्क्रिय ना रहने के लिए वो कह रही हैं। बाकी आप अपना रोज़मर्रा के जो रेगुलर वर्क है वो करते रहें, ठीक है। मतलब किसी भी तरह से प्रकृति से छेड़छाड़ ना करने के लिए उन्होंने कहा है, क्योंकि इसमें बहुत ताकत होती है। बस इतना सा है इसमें, और कुछ खास नहीं है। नेक्स्ट स्टेंजास देखेंगे सिक्स कि if we were not so single minded, if we were not so single minded about keeping our lives moving and for once could do nothing, perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of uh, threatening ourselves with death.
देखिए सिंगल माइंडेड का मतलब होता है एकाग्रचित। ह्यूज साइलेंस जो आप देख सकते हैं उसका मतलब होता है एक लंबी शांति, थर्ड लाइन में है, ठीक है। एंड इंटरप्ट, इंटरप्ट का मतलब होता है दखल देना। सैडनेस तो आप जानते हैं दुख या उदासी होती है। अंडरस्टैंडिंग समझना, और थ्रेटनिंग जो लिखा हुआ है खतरा, खतरा उत्पन्न होना। तो ये इसके वर्ड मीनिंग थे। तो अब देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशंस। जो कवि है लोगों को आत्मकेंद्रित और स्वार्थी न होने की सलाह दे रहा है कि मनुष्य को स्वार्थी नहीं होना चाहिए। एक क्षण के लिए अपना जीवन गुजारने और अपनी ज़रूरतों को पूरा करने अथवा अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह करने के विषय में सोचना बंद कर देना चाहिए। थोड़ी देर के लिए कह रहे कुछ क्षण करके, क्षण भर के लिए आ, मतलब अपने विषय में सोचना या स्वार्थी होना ये सब छोड़ देना चाहिए, प्रकृति पे छोड़ देना चाहिए। कुछ समय के लिए आपको कुछ करना ही नहीं है, अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन भी नहीं करना है, हमेशा के लिए नहीं, कुछ समय के लिए। और फिर ये जो एक आप जो बीच की शांति होगी, जब आप कुछ नहीं करेंगे तो एक लंबी शांति के बाद, ह्यूज साइलेंस लिखा हुआ है, परहैप्स अ ह्यूज साइलेंस, एक लंबी शांति के बाद आप देखेंगे कि बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ होगा। वह लोगों की सहायता ही करेगा और उसे जो है स्वयं को ना समझ सकने की निराशा से उबारने में भी उसकी हेल्प करेगा। यानी कि हम कहते हैं कि ना अगर आप किसी परेशानी में हो, हो तो आपको तुरंत जो है ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए, थोड़ा शांत रहना चाहिए, कुछ समय के लिए रिलैक्स हो जाना चाहिए, सब ईश्वर पर कहते हैं कि छोड़ देना चाहिए, नेचर पर। और कुछ समय के बाद आपको एक कहते हैं कि ना लंबी शांति के बाद आपको एक उसका सोल्यूशन मिल जाएगा, जिससे आप जो है उससे उबर सकेंगे। और अपने कार्यों को जो है मृत्यु के कारण जो लोग पूर्ण, पूर्ण करते हैं वो ऐसा भी नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। और यह शांति का जो क्षण है उन्हें स्वयं को बेहतर समझने में समय देगा, स्वयं को बेहतर समझने का समय देगा। तो कुल मिलाकर के इस स्टेंजास में पैब्लो नेरूदा का कहना है कि कुछ समय के लिए हमको जो है स्वार्थी नहीं होना है, अपनी जिम्मेदारियों को थोड़ी देर के लिए भूल जाना है और हमको कुछ नहीं करना है। और फिर जब हम लंबी शांति के बाद देखेंगे एक बहुत ही परिवर्तन हो चुका होगा हमारी सोच में और या हमारी परेशानियों को समझ सकने में, खुद हम अपने आप में सक्षम हो सकेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ताकत होती है नेचर में। लास्ट देखेंगे स्टेंजास कि perhaps the earth can teach us. उनका कहना है कि पृथ्वी भी हमें बहुत कुछ सिखा सकती है, पृथ्वी भी हमको बहुत कुछ सिखा सकती है। As when everything seems dead, जब हमको जो है सभी चीज़ें जो है मृत प्रतीत होती हैं तो क्या होता है कि and later proves to be alive. ये जो पृथ्वी है मृत चीज़ों को भी अलाइव साबित कर सकती है, मतलब जीवित साबित कर सकती है। वो किस तरह से कि देखिए अगर कोई बीज हम, बीज हम पृथ्वी में गाड़ देते हैं, ठीक है, now will मतलब अगर कोई बीज हो और उसको हम पृथ्वी में गाड़ दें, ठीक है, तो वो तो बीज तो डेड होता है, लेकिन पृथ्वी क्या करती है, उसको पुनः जीवित कर देती है और एक नए पेड़ में परिवर्तित कर देती है, वृक्ष में, पेड़ में, ठीक है, जो भी आप समझ सकते हैं। तो पृथ्वी में कह सकते हैं नेचर में इतनी ताकत होती है। तो कुछ हमको पृथ्वी के लिए यानी कि नेचर के लिए भी छोड़ देना चाहिए, हमको हर एक चीज़ में इंटरप्ट नहीं करना चाहिए। Now we will count up to twelve. अब हम बारह तक गिनेंगे एंड यू कीप क्वाइट, और आप सभी शांत रहेंगे, उसके बाद मैं चली जाऊंगी। बस इसमें इतना ही कहा गया है कि कुछ हमको जो है प्रकृति पर छोड़ देना चाहिए। प्रकृति में इतनी ताकत होती है कि वो मरी हुई चीज़ों को भी, डेड चीज़ों को भी अलाइव प्रूफ करके दिखा देती है। तो ये थे इस चैप्टर के सेवन स्टेंजास पार्ट टू के अंतर्गत। आप पार्ट वन भी देख लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो समझ में आया है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे चैनल को और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग आपके क्वेश्चन आंसर होने वाले हैं, तो क्वेश्चन आंसर का वीडियो देखना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching my videos.